नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि वीवो टी वन एक्स है आपके पास, टी वन pro या फिर वीवो वी ट्वेंटी थ्री ई या कोई भी लेटेस्ट फ़ोन, तो आप वाईफाई को कैसे फिक्स कर सकते हो, या फिर वाईफाई कनेक्ट कर रखे हो नेट नहीं आ रहा है फिर तो कैसे फिक्स करोगे, या हॉटस्पॉट कनेक्ट कर रखे हो, राउटर कनेक्ट कर रखे हो। तो सबसे पहले तो आपको इस तरह से स्क्रॉल करके और ये जो वाईफाई वाला ऑप्शन है इसको ऐसे होल्ड करके रखना है, तो वाईफाई के डायरेक्ट सेटिंग पे चले जाओगे। अगर ऐसे ऑप्शन नहीं आ पा रहा आपसे तो आप सेटिंग पे चले जाना, नेटवर्क इंटरनेट पे, और ये जो वाईफाई है इस पर क्लिक कर लेना। तो ये जो वाईफाई है, सबसे पहले तो आपको वाईफाई अगर फर्स्ट टाइम कनेक्ट कर रहे हो तो आपको ऑन करना है, अपने एस एस आई डी को क्लिक कर लेना है और अपना password डाल देना है, जो भी आपका password है, ओके, और कनेक्ट पे क्लिक कर देना है। और अगर आपने कनेक्ट कर दिया और नेट नहीं चल रहा है, जैसे कि ये कनेक्ट हो गया है, लेकिन अगर न्यू कनेक्टेड बट नो इंटरनेट, तो इसके सामने ना जब भी आप वाईफाई खोलोगे ऐसे, तो इसके सामने ये जो सेटिंग का आइकन आ रहा है इस पर क्लिक करके और इसको ना आप फॉरगेट कर दो और वापस से कनेक्ट करो। ओके, तो आपका ये फिक्स हो जाएगा। और कभी-कभी क्या होता है कि राउटर वगैरह भी हैंग हो जाता है, जिसकी वजह से आपके यहाँ पे इंटरनेट चलने में इश्यू आता है। तो आप ना अगर राउटर वाउटर से कनेक्ट कर रखे हो तो अगर पॉसिबल है तो राउटर को ना ऑफ कर दो, टर्न ऑफ, और आफ्टर फाइव सेकेंड वापस से उसको टर्न ऑन करो और इसको फॉरगेट करके वापस से कनेक्ट करो, ठीक है। या फिर आप नॉर्मली अगर password डालने में बार बार दिक्कत आ रहा है तो आप डिस्कनेक्ट करके और वापस से कनेक्ट कर सकते हो, बार बार ट्राई कर सकते हो इस तरह से, ओके। अब इसके बाद मैं बैक कर देता हूँ। और बहुत बार ऐसा होता है कि बहुत सारे नेटवर्क सेव हो जाते हैं आपके, तो ऑलरेडी सेव होता है नेटवर्क, तो आप यहाँ से देख लेना कि कितने कितने नेटवर्क सेव हैं और उसको यहाँ से रिमूव कर दो, ओके। अब अगर इससे भी काम नहीं बन रहा आपका, तो आपको क्या करना है कि चले जाना है सेटिंग पे और जाना है सिस्टम पे, रीसेट ऑप्शन पे, रीसेट वाईफाई ब्लूटूथ। अब यहाँ पे एक चीज़ और याद रखना, वाईफाई ब्लूटूथ ये तो रीसेट होगा ही होगा, लेकिन अब इसके साथ ना एक सिम की सेटिंग भी रीसेट होती है। कोई भी सिम सेलेक्ट कर लो, उसको सेट कर लेना वापस से और रीसेट कर लो, और रीसेट करने के बाद बिल्कुल नया हो जाएगा। तो अब जाके वापस से आप यहाँ से सेट कर लेना। ओके, कई बार क्या होता है कि नेटवर्क इस वक्त नेटवर्क चल रहा होता है लेकिन आपके ऐप में ही दिक्कत होती है, यानी कि वाईफाई एक्सेस आपने बंद कर रखा होता है। तो इसके लिए आप जाके पहले एक बार चेक कर लो नेटवर्क मैनेजमेंट के थ्रू कि कहीं आपने ये जो वाईफाई वाला एक्सेस है ये किसी ऐप के लिए आपने रेड तो नहीं कर रखा है, क्योंकि अगर क्रोम के लिए मैं ऐसे कर दूं तो क्रोम में वाईफाई नहीं चल रहा होगा। तो ये ज़रूर चेक कर लेना एक बार। सबसे बढ़िया है कि एक बार इसको ऑफ करके एक बार ऑन कर लो। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।